दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में हाजिर हूँ एक और नई बड़ी भर्ती की जानकारी के साथ। दोस्तों, पूरा वीडियो शुरू से लेके अंत तक जरूर देखें। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो दोस्तों, जो वैकेंसी निकल रही है high court of Punjab and Haryana Chandigarh, तो ये पंजाब और हरियाणा का जो हाई कोर्ट स्थित है चंडीगढ़ में, वहाँ की ये वैकेंसी है। और ये पाँच एक दो हज़ार उन्नीस को इसका नोटिफिकेशन पब्लिश्ड हुआ है। ऑनलाइन फॉर्म इसके स्टार्ट हो चुके हैं सात जनवरी से। लास्ट डेट रहेगी दोस्तों इसकी स्टेप फर्स्ट की यहाँ पर चार दो दो हज़ार उन्नीस यानी कि चार फरवरी। और आप फीस का रजिस्ट्रेशन इसमें कर सकते हैं छः तक, छः फरवरी तक। और रजिस्ट्रेशन सेकंड यानी कि फीस भुगतान के बाद सात दो दो हज़ार उन्नीस तक। तो ये इनकी महत्वपूर्ण तिथियाँ हैं, डेट्स हैं ऑनलाइन और ऑनलाइन आवेदन करने की और अंतिम तिथि करने की ये इनकी डेट्स हैं। अब यहाँ पर क्लर्क की ये वैकेंसी है, ठीक है, क्लर्क एलडीसी की वैकेंसी है। अब इसमें दोस्तों टोटल मैं पोस्टों की बात करूँ तो टोटल पोस्ट है यहाँ पर तीन सौ बावन वैकेंसी हैं, ठीक है। इकतीस बारह दो हज़ार अट्ठारह तक तीन सौ बावन वैकेंसी वैकेंट थी, इनकी ये यहाँ पर वैकेंसी है। जर्नल की सीटें देख सकते हैं एक सौ तिरासी, S C S T of Haryana की साठ है, बैकवर्ड क्लास ऑफ हरियाणा की आप देख सकते हैं चालीस, उनतीस, और फिजिकली हैंडीकैप्टेड ऑफ हरियाणा की यहाँ पर जर्नल में एक है। इस तरीके से ई एस एम इनकी यहाँ पर बाईस वैकेंसी हैं, ठीक है। तो इस तरीके से वैकेंसी का वर्गीकरण किया गया है। अब इसमें एज आपकी क्या होनी चाहिए, तो जनरल कैटेगरी की मिनिमम एज रहेगी 18, मैक्सिमम बयालीस साल। S C S T Haryana के हैं तो 18 से लेकर सैंतालीस वर्ष, बैकवर्ड क्लास यानी कि ओबीसी है तो 18 से लेकर सैंतालीस वर्ष तक। तो ये यहाँ पर एज का क्राइटेरिया रहेगा और एज आपकी काउंट की जाएगी एक एक दो हज़ार उन्नीस को, तो ये एज का है। इसके अलावा दोस्तों इसमें बाकी और कैटेगरीज हैं उनकी एज को भी बताया गया है। तो पीएससी ऑफ हरियाणा यहाँ पर छूट का प्रोसीजर दिया गया है, ठीक है। ये इन जो कैटेगरीज हैं इनके लिए क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, तो इसमें बैचलर डिग्री यानी कि बीए, बीएससी, बीकॉम, अगर आप स्नातक पास हैं तो ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। इसमें डिस्क्वालिफिकेशन के बारे में भी दिया गया है तो ये भी आप पढ़ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इसमें मोड ऑफ सिलेक्शन तो आपका एक रिटर्न एग्जाम लिया जाएगा। रिटर्न एग्जाम में आपके दो सब्जेक्ट आने वाले हैं, जनरल नॉलेज और इंग्लिश। तो जनरल नॉलेज 50 नंबर की, इंग्लिश आपकी 50 नंबर की, और 33% आपको लाने ही हैं, ठीक है।
और चालीस परसेंट एग्रीगेट बोथ सब्जेक्ट में। तो यानी कि एक विषय में आपके आने चाहिए तैंतीस और दोनों को मिला करके चालीस परसेंट आपको प्राप्त करने ही हैं, ठीक है। यहाँ दिया गया है ई तैंतीस प्रतिशत in each subject but no candidate shall be considered to have qualified the written examination unless he she obtain चालीस परसेंट। ऐसा नहीं है कि आपने एक, एक विषय में तैंतीस परसेंट ले लिए और दूसरी में दस ले लिए, तैंतालीस हो गया, पास हो गया। तैंतीस तैंतीस परसेंट आपको लानी ही है, ठीक है। ये आपका यहाँ पर एक बटा चार नेगेटिव मार्किंग होगी, ठीक है, वन फोर्थ की। ये आपका एग्जाम लिया। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर टाइपिंग स्पीड भी दी गई है, तो टाइपिंग स्पीड आपको तीस वर्ड प्रति मिनट के हिसाब से टाइप करने होंगे कंप्यूटर जो टेस्ट में। Nationality as per Haryana subordinate court establishment rules उन्नीस सौ सत्तानवे, तो इसमें ऑल इंडिया अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। How to apply online, तो ऑनलाइन आपको एप्लीकेशन भर देना है। ऑनलाइन एप्लीकेशन के लिए जो वेबसाइट है वो दोस्तों ये वेबसाइट आपको इस वेबसाइट से जा कर के आपको यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन भर देना है। W W dot S S C dot G O V dot in ये वेबसाइट आपको ओपन करनी है और इस वेबसाइट से आप आवेदन कर सकते हैं। तो ये यहाँ पर बड़ा मौका है हरियाणा और पंजाब हाई कोर्ट चंडीगढ़ में नौकरी करने का बड़ा मौका यहाँ पर। दोस्तों पद कम नहीं है, यहाँ पर तीन सौ बावन पद काफ़ी होते हैं, तो आप इसमें अप्लाई ज़रूर कर दें। इसमें अप्लाई के तरीके बता रखे हैं किस तरीके से आपको अप्लाई करना है, कौन सा आपका फ़ोटो का साइज होना चाहिए, सिग्नेचर किस उसमें होने चाहिए, तो ये सारी जानकारी आपको इसमें दी गई है। अब दोस्तों सबसे पहले बात करें इसमें एग्जामिनेशन फ़ीस की नॉन रिफंडेबल, तो जनरल कैटेगरी के लिए मेल हैं तो साढ़े सात सौ रुपये, फीमेल के लिए तीन सौ पचहत्तर रुपये, एस सी एस टी तो हरियाणा के हैं इनके लिए ओ दो सौ रुपये और फीमेल हैं सौ रुपये। Reserved categories of other state, तो अदर स्टेट वाले यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसा मैंने पहले भी बता दिया था कि ऑल इंडिया वैकेंसी है, तो अदर स्टेट के अगर मेल कैंडिडेट हैं आप तो साढ़े सात सौ रुपये, फीमेल हैं तो तीन सौ पचहत्तर रुपये, ठीक है। और यहाँ पर फिजिकली हैंडीकैप्टेड और एक्स सर्विसमैन, तो यहाँ पर as per their original category, ठीक है, ये आपकी फ़ीस का प्रोसीजर है। डेट ऑफ एग्जामिनेशन, तो एग्जामिनेशन की डेट यहाँ पर दिया गया है अप्रैल और मई 2019 में कंडक्ट किया जा सकता है आपका रिटन एग्जामिनेशन, तो ये एग्ज़ाम की डेट रहेगी। लास्ट डेट यहाँ पर दोस्तों आपकी रहने वाली है स्टेप फर्स्ट की, यहाँ पर सात एक से चार दो तक। उसके बाद आप जो आप फीस का भुगतान कर सकते हैं छः दो दो हज़ार उन्नीस। और स्टेप सेकंड यहाँ पर आपका सात दो दो हज़ार उन्नीस रात बारह बजे तक आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। कहने का मतलब ये है दोस्तों, लास्ट डेट यहाँ पर सात फरवरी रहने वाली है, सात जनवरी इसके आवेदन स्टार्ट हो चुकी हैं। तो दोस्तों डिस्क्रिप्शन में आपको ये पीडीएफ फाइल मिल जाएगी, आप वहाँ से भी इसे आसानी से डाउनलोड करें और पढ़ सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर हेल्पलाइन नंबर भी दिए गए हैं, तो ये नंबर दिए गए हैं साढ़े नौ से लेके आप पाँच बजे तक इनमें कॉल करके पूछ सकते हैं। ये यहाँ पर तीन नंबर प्रोवाइड कराए गए हैं, ठीक है। इसके अलावा ये यहाँ पर टेलीफोन नंबर भी दिए गए हैं, तो ये आप इसमें कर सकते हैं बातचीत किस तरीके से क्या कर किया जा सकता है इसको। तो दोस्तों फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जानकारी आपको अच्छी लगे तो लाइक शेयर और कमेंट ज़रूर करें, साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें ताकि कोई भी लेटेस्ट गवर्नमेंट नौकरी का नोटिफिकेशन हम आपको समय-समय पर मिलता रहे और आप वो वैकेंसी देखते रहें। तो दोस्तों फ़िलहाल के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।